नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय माता लक्ष्मी। हर साल की तरह इस बार भी दशहरा, दिवाली और धनतेरस बड़े ही धूमधाम से मनाया जा रहा है। और दिवाली और धनतेरस बस अब तो आने वाला ही है। और धनतेरस जो दिवाली से ठीक दो दिन पहले पड़ता है और धनतेरस के दिन कुछ ना कुछ खरीदने का प्रावधान हमारी इस हिंदू संस्कृति में है। और ऐसा माना जाता है कि अगर धनतेरस के दिन अगर कोई भी चीज़ खरीद करके लाते हैं तो ऐसा माना जाता है कि उस चीज़ में तेरह गुना बढ़ोतरी होती है। और धनतेरस के दिन वह चीज़ें बहुत ही शुभ होती है, लेकिन कुछ चीज़ें शुभ होती है और कुछ चीज़ें अशुभ होती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि कौन सी चीज़ें खरीदना अत्यंत शुभ होता है और कौन सा चीज़ें खरीदना जो दुर्लभ होता है, नुकसानदायक होता है। ऐसा भी मान्यता के अनुसार है कि अगर धनतेरस के दिन जिसके पास जैसा सामर्थ्य होता है वैसा सामान खरीदता है, लेकिन अगर सोने चांदी कोई ज्वेलरी लेते हैं तो अत्यंत शुभ होता है। लेकिन जो लोग गरीब हैं, जिन लोगों के पास ऐसा सामर्थ्य नहीं है, इतना पैसा खर्चा करने की क्षमता ही नहीं है, तो वे लोग सोने चांदी या चांदी का सिक्का कैसे ले सकते हैं? उन लोगों के पास तो उतने पैसे ही नहीं है। क्या उन लोगों के ऊपर तो माता लक्ष्मी या भगवान धन्वंतरी की कृपा ही नहीं बरसेगी? लेकिन मैं आप लोगों से साफ साफ एक बात बताना चाहता हूँ, भगवान के नज़र में कोई छोटा बड़ा नहीं होता। बस दिल के अंदर कैसी श्रद्धा भाव रहती है उस हिसाब से भगवान उनको फल देते हैं। उनकी नज़र में कोई ऊंच नीच, कोई रंग राजा नहीं है, सब एक समान से। तो इसलिए आज की इस वीडियो में जो मैं बात बताने जा रहा हूँ, कोई ज़रूरी नहीं कि बस आप सोना चांदी खरीद करके माता लक्ष्मी को, भगवान धन्वंतरी को प्रसन्न कर सकते हैं। कुछ ऐसी सस्ती भी चीज़ें हैं, बस आप उसको ला करके खरीद लाइए। यकीन मानिए वह दो रुपये का भी चीज़ जो है माता लक्ष्मी को, भगवान धन्वंतरी को बहुत ही प्रसन्न कर सकता है। आखिर दो रुपये की कौन सी चीज़ है? अगर आप इस वीडियो के अंत तक बने रहेंगे तो जरूर ही आप जान जाएंगे वह इतनी सस्ती ऐसी कौन सी चीज़ है कि मात्र दो रुपये का चीज़ से यदि आप उससे खरीद करके ला देते और अपने घर में स्थापित कर देते तो यकीन मानिए आपके घर में माता लक्ष्मी और भगवान धन्वंतरी का कृपा पूरा का पूरा साल बना रहेगा। साथ साथ हम लोग ये भी चीज़ पर बात करेंगे, आखिर इस धनतेरस के दिन ऐसा कौन सी चीज़ें हैं कि जो भूल करके भी हमें बिल्कुल ही नहीं खरीदना चाहिए, और ऐसा कौन चीज़ है जो हमें चढ़ाना ही चाहिए, और ऐसा कौन सा फल है, ऐसा कौन सा चीज़ है जो धनतेरस और दिवाली के दिन एकदम बिल्कुल खाना ही चाहिए। इन सब बातों में बारे में हम लोग विशेष तरीके से पूरा इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम लोग धनतेरस के दिन अपने सामर्थ्य के अनुसार कुछ न कुछ चीज़ें खरीदते ही खरीदते हैं। वैसे धनतेरस के दिन से ही पूजा पाठ करना शुरू हो जाता है। ऐसा भी माना जाता है कि हिंदू संस्कृति में वेद पुराणों में कहा गया कि जब धनतेरस और दिवाली का जो शुभ समय आता है उस समय माता लक्ष्मी साक्षात जो बैकुंठ से चल करके धरती लोक पर आती है और अपने भक्तों के जीवन में जैसा उनके अंदर जो है श्रद्धा भाव रहता है, उस प्रकार से आशीर्वाद देकर के, वरदान देकर के चली जाती है। इसलिए मैं चाहता हूं कि आप माता लक्ष्मी का स्वागत बड़े ही दिल से श्रद्धा भाव से करें और जो चीज़ें खरीदने लायक है उन चीज़ों को खरीद करके माता लक्ष्मी का श्रद्धा भाव से आगमन अर्थात स्वागत करने के लिए बिल्कुल ही तैयार हो जाइए। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं आखिर धनतेरस इस बार 2023 में कब है। तो आप सभी को शायद पता ही होगा कि धनतेरस 10 नवंबर को मनाया जाएगा और दिवाली 12 नवंबर को। लेकिन 10 नवंबर को जो धनतेरस मनाया जाएगा तो धनतेरस मनाने का शुभ मुहूर्त अर्थात सामान कब खरीदे, सामान खरीदने का भी शुभ मुहूर्त जानना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि कोई भी काम अगर हम शुभ मुहूर्त में करते हैं तो उसका फल जो लाख गुना मिलता है। तो धनतेरस का दिन का आखिर वह शुभ मुहूर्त क्या है? तो 10 नवंबर के दोपहर बारह बजकर के पैंतीस मिनट से शुभ मुहूर्त स्टार्ट हो रहा है और ग्यारह नवंबर तक दोपहर एक बजकर के सत्तावन मिनट तक है। अगर आप 10 नवंबर की मार्केटिंग नहीं कर पाते तो आप 11 नवंबर को भी दोपहर के पहले तक जो अर्थात दोपहर तक आप मार्केटिंग कर सकते हैं, जो चीज़ें खरीदना है खरीद सकते हैं। लेकिन समाज सावधानियां भी रखनी है, आखिर क्या चीज़ें खरीदना है। और प्रदोष काल में इस बार जो है वैसे पूजा का शुभ मुहूर्त बना है और हमेशा प्रदोष काल में पूजा किया जाता है धनतेरस और दिवाली के दिन। तो इस बार का जो शुभ मुहूर्त बना है धनतेरस के दिन छः बजकर के दो मिनट से लेकर के आठ बजे तक ये धनतेरस के दिन पूजा का शुभ मुहूर्त है। तो आप जो है इस दिन भगवान गणेश, माता लक्ष्मी, भगवान धन्वंतरी की पूजा जो शाम के समय में छः से आठ के बीच में अवश्य ही कर लीजिएगा। तो चलिए हम लोग कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं कि जो धनतेरस के दिन खरीदना अति उत्तम माना गया है, लेकिन सब लोग अपनी अपनी सामर्थ्य के अनुसार, अपनी अपनी कैपेसिटी के अनुसार ही खरीदते हैं। वैसे दिवाली तो 12 नवंबर को और दिवाली से ठीक दो दिन पहले जो धनतेरस का त्यौहार मनाया जाएगा। सबसे पहले धनतेरस, उसके बाद छोटी दिवाली, उसके बाद बड़ी दिवाली, तब गोवर्धन पूजा, भैया दूज, ऐसे जो त्यौहार पड़ते हैं जिसमें सबसे खास हमारा धनतेरस, दिवाली, गोवर्धन, ये तो सब त्यौहार खास ही खास होते हैं। और इस दिन माता लक्ष्मी का जो भी भक्त सच्चे दिल से अगर उनके आवाहन कर देता है, उन चीज़ों को खरीद करके ला करके माता लक्ष्मी को न्योता कर देता है, निमंत्रण दे देता है, तो उनके घर में पूरे के पूरे साल माता लक्ष्मी और भगवान श्री गणेश की अनुकंपा बनी रहती है। तो चलिए हम लोग समझ लेते हैं कि आखिर क्या चीज़ें हैं जिसके माध्यम से खरीद करके यदि हम घर में लाते हैं तो माता लक्ष्मी का आगमन हमेशा बना रहता है। पहला नंबर का चीज़ है वह है पान का पत्ता। जी हाँ, पान का पत्ता जो है माता लक्ष्मी को अति प्रिय होता है। और पान के पत्ता एक ऐसा पत्ता है कि जिसके माध्यम से किसी भी देवी देवता को अगर आवाहन किया जाए, याद किया जाए, मंत्रों को पढ़ा जाए तो हमारी आराधना बहुत ही जल्दी उनके पास तक पहुंचती है। तो आप जो धनतेरस के दिन पांच पान का पत्ता जरूर लाइएगा और आप धनतेरस के दिन सबसे पहले माता लक्ष्मी और भगवान श्री गणेश के चरणों में समर्पित कर दीजिए और आपकी जो कुछ भी मनोकामना है, जो कुछ भी अंदर से श्रद्धा भाव आ रहा है, आप उनको अपनी माँ समझ करके कह दीजिएगा।
जब पाँच के पाँचों दिन अर्थात धनतेरस से लेकर के दिवाली गोवर्धन जब बुझ जाते हैं और जब माता लक्ष्मी का विसर्जन का समय आता है, उस समय ले जाकर के आप माता लक्ष्मी जहाँ पर विसर्जन होती है अर्थात बहते हुए जल में भी इन पान के पत्तों को अर्थात पाँच छः पत्तों को ले जाकर के विसर्जन कर देना है। ठीक है, यदि आप ऐसा काम करते हैं तो अवश्य माता लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके जीवन पर पड़ती है। यदि आप चाहें तो पान का पत्ता और जो कसैली, पांच पान के पत्ते और पांच कसैली भी आप रख सकते हैं, क्योंकि कसैली भी माता लक्ष्मी को अति प्रिय होता है। यदि आप ऐसा उपाय करते हैं तो अवश्य ही माता लक्ष्मी की कृपा बरसती है। ठीक है, दूसरे नंबर के जो चीज़ें हैं वह है आप जो घर में कच्छप मतलब कछुआ खरीद करके ला सकते हैं, किसी भी मेटल का, का लोहा का नहीं होना चाहिए। तो वह आप जो अष्टधात का अगर कच्छप खरीद करके लाते हैं तो बड़ा ही उत्तम होता है। तो आप घर में कछुआ, क्योंकि कछुआ जो एक भगवान विष्णु का एक रूप है, अगर आप इस दिन घर में ला सकते हैं तो अवश्य लाइए, कहीं पर आपको मिल जाता है। तो अगर आप जो घर में लाते हैं तो भगवान विष्णु तो आते ही आते, साथ में माता लक्ष्मी भी स्वयं जो चली आती है। तो धातु से बना हुआ यह कच्छप ला करके अपने घर के उत्तर दिशा में यदि आप स्थापित कर देते हैं तो बहुत ही उत्तम होता है। अपने घर के पूजा मंदिर में भी आप इसे रख सकते हैं। लेकिन याद, घर में कच्छप जो लाते वक्त कुछ सावधानियां भी रखनी चाहिए कि जो आप कच्छप ला रहे हैं, जो कछुआ ला रहे हैं, उसका मुख जो बाहर की तरफ नहीं निकला होना चाहिए, उसका मुख जो अंदर की तरफ होना चाहिए, तभी शुभ होता है। ठीक है, तीसरा नंबर का जो चीज़ है वह है लक्ष्मी चरण। जी हाँ, लक्ष्मी चरण यदि आप धनतेरस के दिन लाते हैं तो अत्यंत शुभ माना जाता है। आप कोशिश करें कि लक्ष्मी चरण जब आप लाते हैं तो दो जोड़ी लाना है, क्योंकि एक जोड़ी को ला करके अपने घर के मुख्य द्वार पर इसको स्थापित कर देना है तथा दूसरी जोड़ी को ला करके अपने घर के पूजा मंदिर में रखना है। यदि आप ऐसा करते हैं तो घर के मुख्य द्वार से कोई नकारात्मक शक्तियां प्रवेश नहीं कर पाती है और आपके घर में सकारात्मक ऊर्जाओं का संचार होता है। ठीक है, चौथा नंबर का जो चीज़ें हैं का आपके घर में अगर भगवान वासुदेव का चित्र है तो बड़ी अच्छी बात है, तो भगवान विष्णु या भगवान वासुदेव का चित्र जरूर ही खरीद कर लाए। भगवान विष्णु तथा माता लक्ष्मी यदि साथ में रहता है तो कोई चित्र जो है आप उस प्रकार के खरीद करके लाते हैं तो सुख दुख में हमेशा साथ देते हैं। ठीक है, घर का वास्तु भी क्या रहता है, सही स्थिति में रहता है। घर का वास्तु कमजोर है तो जरूर थोड़ा बहुत प्रभाव होता है। ये बहुत ही आसानी से आपको मार्केट में मिल जाते हैं। ओके, पांचवा नंबर का जो चीज़ है वह है मिट्टी की सुराही। वैसे धनतेरस के दिन मिट्टी का बर्तन खरीदना अत्यंत ही शुभ होता है, लेकिन उन बर्तनों में से खास मैं आपको रिकमेंड करता हूँ मिट्टी की यदि सुराही खरीद करके लाते हैं और मिट्टी की सुराही में आप जल भर करके, ठीक है, अगर आप अपने घर के या जिस रूम में आप सोते हो उत्तर दिशा में यदि आप स्थापित कर देते हैं, स्थापित करने के बाद जो वहाँ पर यदि आप शाम के समय में एक एक दीपक अर्थात लगातार पाँच दिनों तक यदि वहाँ पर एक एक दीपक भी वहाँ पर जलाते हैं तो जरूरी आपके घर में देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। और खास तरीके से भगवान श्री गणेश तथा माता लक्ष्मी के विशेष कृपा आपके जीवन पर पड़ती है। लेकिन याद रखना है कि जब आप पानी भरते हैं तो पानी भरे तो हमेशा गर्दन तक भरना है, ठीक है, ऐसा नहीं कि पूरा भर देना है। और उसके ऊपर जो कुछ चावल वावल जरूर रख देना, हो सके तो आप एक नारियल भी रख देते हैं, जैसे कलश की स्थापना की जाती है वैसे आप रख देते हैं तो बड़ी ही अच्छी बात होती है। शाम के समय में वहाँ पर एक दीपक अवश्य ही चला। ऐसा काम करने से माता लक्ष्मी की विशेष कृपा बरसती है। और 5 दिनों के बाद अगर उस पानी को आप लेकर के चखेंगे, टेस्ट करेंगे ना, अत्यंत ही उस मधुर पानी होता है। आप क्या कर सकते हैं कि जब ये समाप्त हो जाता है तो उस पानी को आप जो अपने घर परिवार के सदस्यों के बीच में वितरण करके थोड़ा-थोड़ा पिला सकते हैं और बाकी पानी को क्या कर सकते हैं कि आप जो है प्रवाहित कर सकते हैं। यदि आप चाहें तो पूरा पिला सकते हैं या घर में छिड़क सकते हैं, या लेकिन बाकी पानी अगर ज़्यादा पानी होता है तो वह क्या कर सकते हैं, प्रवाहित कर सकते हैं किसी बहते हुए जल में, ठीक है। अब छठवां नंबर का जो चीज़ है बहुत ही सिंपल सा सरल चीज़ है, क्योंकि धनतेरस के दिन जो है साबुत धनिया जो है बहुत ही सिंपल सा सरल चीज़ है। साबुत धनिया आपको अवश्य खरीद कर लाना, लाना चाहिए, क्योंकि साबुत धनिया जो माता लक्ष्मी का स्वरूप होता है, माता लक्ष्मी की कृपा के पात्र होता है। हाँ, लेकिन जो आप साबुत धनिया खरीद करके लाते हैं उस धनिया को भूल करके भी आपको खाने में प्रयोग नहीं करना है, ठीक है। आप क्या करें कि लाइए माता लक्ष्मी के चरणों में, अर्थात अपने घर के पूजा मंदिर में रख दीजिए, या किसी कटोरी में धनिया में थोड़ा सा इत्र लगाकर अपने घर के उत्तर दिशा में यदि आप रख देते हैं तो माता लक्ष्मी खींची खींची चली जाती है। और धनिया खरीदना अत्यंत ही शुभ माना जाता है। और उस धनिया को जब आप 5 दिन तक लगातार उस पूजा मंदिर में रखने के बाद उस धनिया को उठा करके किसी गमले में आप जो है बो दीजिए, और उस धनिया का जब ये जमना लग शुरू हो जाएगा, मतलब जब उसके बीज अंकुरित होना स्टार्ट हो जाएंगे, तो उस धनिया को केवल अपने ही परिवार के लोगों को खिलाना है। सावधान यही रखना कि जिस धनिया को आप उस दिन खरीद करके लाते हैं, जो पूजा मंदिर में आपने रखा है, उस धनिया को कभी किसी दूसरे को नहीं देना है, नहीं तो आपके घर का जो भाग्य रहता है, अच्छा भाग्य रहता है, वह दूसरे के घर चला जाएगा, दूसरे के हाथों चला जाएगा। तो उस धनिया की पत्ती को कभी किसी दूसरे को नहीं खिलाना है और उस धनिया को कभी दूसरे को नहीं देना, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि आखिर वह कौन सी सबसे सस्ती चीज़ है, क्योंकि इन सब चीज़ों में खरीदने के लिए हो सके ज़्यादा पैसे लगते हों। सोने चांदी खरीदना तो अत्यंत शुभ माना ही जाता है, उसकी तो विशेष कृपा होती है, लेकिन ऐसा क्या चीज़ है कि जो बहुत ही सस्ती होती है और बड़े ही आसानी से कोई भी खरीद सकता है। वह चीज़ है सातवां नंबर के जो मैं बता रहा हूँ सबसे सस्ती चीज़ है, वह है कमलगट्टा। जी हाँ, ये 2 रुपये वाला कमलगट्टा का बीज जो माता लक्ष्मी को अत्यंत प्रिय होता है। अगर कोई गरीब हो, कितना भी गरीब हो, वह 2 रुपये का कमलगट्टा तो खरीद ही सकता है। वो कमलगट्टा की माला बना करके यदि माता लक्ष्मी के बीज मंत्रों को यदि पढ़ता है तो माता लक्ष्मी की विशेष कृपा पड़ती है, माता लक्ष्मी जागृत अवस्था में हो जाती है। और यदि कमलगट्टा, 5 कमलगट्टा यदि माता लक्ष्मी को अर्पित करता है धनतेरस के दिन, तो बस भगवान गणेश तथा माता लक्ष्मी की कृपा उसके साथ में हमेशा के लिए चल पड़ती है।
आठवां नंबर की जो वह चीज़ है वह है बतासे, खील, लैया, कुछ अनेक प्रकार की मिठाइयाँ जो होती हैं वो जरूर ही खरीद के लानी चाहिए, क्योंकि इस समय जो है नए नए धान की फसल उग गई रहती है और उस समय बतासे, हाँ नए बतासे ही लेना, पुराने बतासे आपको नहीं लेना है, नए लैया ही लेना, नए खील लेना, ये सब चीज़ें नए नए ही होना चाहिए। कोई पुरानी चीज़ें अगर आप यूज करते हैं तो ऐसा अशुभ होता है, ठीक है। अत्यंत ही प्रिय होता है, घर में लाएं और घर में ला करके सबसे पहले माता लक्ष्मी के चरणों में समर्पित कर दें, हवन कर दें। पूजा करने के बाद उन बतासों और लैया को क्या करना चाहिए, वितरण कर देना चाहिए अपने घर परिवार के सदस्यों में। क्या करना चाहिए, खूब अच्छे से वितरण करके उसको प्रसाद के रूप में खाना चाहिए, ठीक है। नौवां नंबर का वह चीज़ है वह है नमक। जी हाँ, धनतेरस के दिन जो नमक की खरीदारी जरूर ही करना चाहिए, क्योंकि नमक की खरीदारी करना अत्यंत शुभ माना जाता है, क्योंकि नमक जो है घर के में जो किचन होता है, किचन की शान होती है, तो दस रुपये का जो ये नमक होता है ना, ये बहुत ही शुभ होता है। और जब आपके घर में के डब्बे का अगर नमक खाली होता है तो बहुत ही ये अत्यंत जो है ये अशुभ माना जाता है। तो नमक का डब्बा तो कभी खाली नहीं होना चाहिए, ठीक है। और इस दिन जो धनतेरस के दिन नमक का जो है जरूर ही खरीदना चाहिए। यदि आपको ढेले वाला नमक मिलता है तो बड़ा ही शुभ होता है। और धनतेरस से लेकर के दिवाली तक जब तक बीत नहीं जाता तब तक आपको उसी नमक का सेवन करना है और उस नमक को किसी दूसरे व्यक्ति को देना नहीं है, ठीक है। आप कोशिश करें कि अगर दिवाली धनतेरस से लेकर के दिवाली तक यदि आप अपने घर में नमक का पोछा भी अगर लगाते हैं तो बहुत ही शुभ होता है। आपके घर की जो नकारात्मक शक्तियाँ रहती है वो दूर भाग जाती हैं तथा जो सकारात्मक शक्तियों का क्या होता है, वास होता है, देवी देवताओं का भी वास होता है, पितृ भी प्रसन्न होते हैं और आपका दिन दूना रात चौगुना वृद्धि होने से कोई नहीं रोक सकता। दसवां नंबर का जो वह चीज़ है वह है झाड़ू। जी हाँ, झाड़ू भी माता लक्ष्मी का बहुत ही प्रिय होता है, माता लक्ष्मी का प्रतीक होता है और धनतेरस के दिन झाड़ू तो खरीदना अत्यंत उत्तम माना जाता है। ऐसा भी मान्यता के अनुसार है कि वह झाड़ू खरीद करके ला करके यदि अपने घर में गंदगी को साफ करते हैं तो उस गंदगी के साथ साथ उस झाड़ू से नकारात्मक शक्तियां भी नौ दो ग्यारह हो जाती है और साथ में माता लक्ष्मी का आशीर्वाद लगता है और सकारात्मक ऊर्जाओं का संचार हो जाता है। जो लक्ष्मी का प्रतीक होता है झाड़ू, इसको घर में अवश्य ही लाना चाहिए। और कभी भी आप घर में झाड़ू लाते हैं तो विषम संख्या पर लाए, एक लाते हैं, तीन लाइए, पांच लाइए, ऐसा करके ही झाड़ू लाना चाहिए, क्योंकि शुभ कार्य में हमेशा विषम संख्या में काम किए जाते हैं, ठीक है। एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह ऐसे काम किए जाते हैं। और झाड़ू लाने से क्या होता है कि हमारे मन के मैल जो है माता लक्ष्मी गंदगी जितने भी रहती हैं सब यूं ही झाड़ देती हैं और हमारे मन में जब गंदगी नहीं रहेगी तो अच्छा विचार आएंगे, सकारात्मक सोच रहेगी, ठीक है। ग्यारहवां नंबर की जो चीज़ है वह है माता लक्ष्मी और भगवान श्री गणेश की मूर्ति। अब मूर्ति लाते हैं, अब प्लास्टिक वाली मूर्ति नहीं होनी चाहिए, पत्थर की मूर्ति ला दें या मिट्टी की मूर्ति ला दें, लेकिन खास तरीके से धनतेरस के दिन जो है लक्ष्मी और गणेश की मूर्ति मिट्टी वाली अत्यंत शुभ मानना चाहिए, तो मिट्टी वाली मूर्ति ही अवश्य लाते हैं। लेकिन जो पुरानी वाली क्या मूर्ति है उसको क्या करें, तो अगर आपका पुरानी वाली मूर्ति काफ़ी महंगी है, पत्थर वाली है, तो आप उसको दाह संस्कार मत करिए, विसर्जित मत करिए। अगर वह मूर्ति से काम चल जा रहा अच्छा है तो ठीक है। जब आप उस मूर्ति को लाते हैं तो भली बात से देख करके लाए, कहीं टूटा तो नहीं है, कहीं चिनका तो नहीं, कहीं कुछ गड़बड़ी तो नहीं है। और जो लक्ष्मी जी और गणेश की मूर्ति लाते हैं तो दोनों वह मूर्ति अलग अलग होनी चाहिए। पिछला मूर्ति आप विसर्जित भी कर सकते हैं। एक साल में क्या करें, अगर मिट्टी की मूर्ति लाते हैं तो उसको हर साल अगर विसर्जन करते हैं तो भी अच्छी बात है, नहीं विसर्जन करते तो भी अच्छी बात है, ठीक है। क्योंकि भगवान कोई दूसरे नहीं होते, बस आपके मन के अंदर का श्रद्धा भाव होने चाहिए, लेकिन इन चीज़ों को खरीदना अत्यंत शुभ माना जाता है, ठीक है। बारहवां नंबर का जो चीज़ है वह है हल्दी। यदि आप धनतेरस के दिन खड़ी हल्दी भी खरीदते हैं तो बहुत ही शुभ होता है, लेकिन उसकी खड़ी हल्दी खरीदने के साथ साथ आप कुछ उपाय भी कर, कर सकते हैं। आपको क्या करना है, कोरा लाल कपड़ा लेना है और उसमें जो है एक गांठ वाली हल्दी रख देना है और उसमें एक रुपये का सिक्का रख दीजिए और सुपारी रख करके उसको पोटली बनाकर अपने घर के तिजोरी में यदि रख देते हैं तो माता लक्ष्मी बहुत ही प्रसन्न रहती हैं और आपके घर का जो तिजोरी रहता है कभी खाली नहीं होता। तिजोरी में कोई नकारात्मक शक्तियाँ नहीं प्रवेश कर सकती हैं और किसी की नज़र भी नहीं लगेगी। आपके घर में जो तिजोरी है कभी पैसों की कमी नहीं होगी। तेरहवां नंबर का जो वह चीज़ है मेढक की मूर्ति। जी हाँ, मेढक की मूर्ति लाना अत्यंत शुभ होता है। मेढक की मूर्ति रखने से वास्तु दोष जो नहीं लगता। एक मेंढुका शास्त्र में भी लिखा गया है कि मेढक की जो मूर्ति होती है वह धन की चाबी है, धन को खींचने का बहुत ही जबरदस्त काम करता है। ये तीन टांग वाली यदि मेढक की मूर्ति आपको मिल जाती है तो ये वास्तु दोष को क्या करता है, खींच लेता है। वास्तु दोष आपके घर में नहीं रहता और भाग्यवर्धक भी माना जाता है। तो आप ये मेढक की मूर्ति अगर मिल जाती है तो मेढक की मूर्ति ला करके अपने घर के मुख्य द्वार पर यदि आप स्थापित कर देते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में तरक्की होने से कोई नहीं रोक सकता। आपके जीवन में पैसों की खूब वृद्धि होगी, दबा करके आप जितना मांगेंगे उतना उम्मीद से भी ज़्यादा आपके पैसे आएंगे। चौदहवां नंबर का जो वह चीज़ है वह है दक्षिणावर्ती शंख। दक्षिणावर्ती शंख जो भगवान विष्णु को अति प्रिय है और समुद्र मंथन के दौरान जो चौदह रत्न निकले थे उन चौदह रत्नों में से यह एक शंख में निकला था जो दक्षिणावर्ती शंख जो भगवान विष्णु को अति प्रिय है, ठीक है, अति श्रेष्ठ जो माना जाता है। अगर आप जो इस दिन दक्षिणावर्ती शंख खरीदते हैं और उनके उपाय से जो कुछ उपाय भी करते हैं, कुछ तांत्रिक उपाय भी करते हैं, और इस दिवाली के दिन, धनतेरस के दिन बहुत ही कारगर उपाय होते हैं दक्षिणावर्ती शंख से, ठीक है। आप क्या कर सकते हैं कि धनतेरस से लेकर के दिवाली के दिन जो आपके पास माता लक्ष्मी की मूर्ति है उस मूर्ति पर आप क्या कर सकते हैं, जलाभिषेक कर सकते हैं, दूध भर कर जो अभिषेक कर सकते हैं, ठीक है। मूर्ति पर क्या करना है, उस दक्षिणावर्ती शंख में दूध भरना है, दूध से क्या करते हैं, यदि आप अभिषेक करते हैं तो बहुत ही शुभ होता है। उसके साथ साथ में आप चाहें तो धन धान की वृद्धि करने के लिए गंगा जल से भी क्या कर सकते हैं, रुद्राभिषेक कर सकते हैं। चलिए अब हम लोग उन चीज़ों को जान लेते हैं, आखिर इस धनतेरस के दिन कौन सी ऐसी गलती है जो हमें भूल करके भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उस गलतियों को करने से माता लक्ष्मी भगवान श्री गणेश की विशेष कृपा नहीं रहती है। वैसे इस दिन जो पूजा करने से भगवान श्री गणेश, जिसे प्रथम पूज्य गणेश देवता, विघ्न हर्ता गणेश भी कहे जाते हैं, आपके ऊपर किसी भी प्रकार के कोई विघ्न नहीं हरेंगे। आप जो है इन सब उपायों को करने के साथ साथ भगवान श्री गणेश की जब भी आप पूजा करें तो दुर्वा जरूर ही अर्पित करनी चाहिए, क्योंकि दुर्वा अर्पित करने से भगवान श्री गणेश अति प्रसन्न होते हैं तथा भगवान श्री गणेश की विशेष कृपा आपके जीवन पर पड़ती है। और आपके जीवन में अगर कोई कार्य करना चाहते हैं, उस कार्य में अगर किसी प्रकार की कोई रुकावट आ रही है, बाधा आ रही है, तो भगवान श्री गणेश आपके जीवन में किसी भी प्रकार के विघ्न या परेशानी को नहीं आने देते हैं। तो बस आखिर वे कौन से काम है जो इस धनतेरस के दिन हमें भूल करके भी नहीं करना चाहिए। अगर ऐसी आप गलतियां कर देते हैं, उन चीज़ों को खरीद देते हैं जिनके बारे में हमें नहीं पता है, तो उन गलतियों को नहीं करना चाहिए। पहला नंबर का वह चीज़ है, किसी भी प्रकार की लोहे से बनी हुई वस्तुएं नहीं खरीदना चाहिए। धनतेरस के दिन लोहे की चीज़ें नहीं खरीदना चाहिए। लोहे का बर्तन हो गया या लोहे से बनी कोई भी चीज़ आप नहीं खरीदें। लोहे जो शनि का प्रतीक होता है, और इस दिन यदि आप करते हैं मार्केटिंग लोहे से बनी वस्तुओं के, आपके जीवन में दुर्भाग्य जो है अवश्य ही चला आता है और आपके जीवन में संकट ही संकट आना शुरू हो जाता है। दूसरा नंबर की जो चीज़ है वह चीनी मिट्टी से बनी हुई बर्तन नहीं खरीदना चाहिए। आप बर्तन खरीदते हैं, सोने चांदी खरीदते हैं, बहुत सारी चीज़ें खरीदते हैं, लेकिन चीनी मिट्टी से बनी हुई चीज़ें नहीं खरीदे। प्योर मिट्टी से बनी हुई चीज़ें खरीद ले, लेकिन मिलावटी चीज़ें नहीं खरीदे, ठीक है। अब उसके साथ में अब हम लोग जान लेते हैं अगर इस धनतेरस के दिन ऐसा क्या चीज़ें खा लें कि जिसके मात्र खा लेने से माता लक्ष्मी अति प्रसन्न होती। उनमें साक्षात उस ऐसा जो चीज़ है जिसमें साक्षात माता लक्ष्मी का वास होता है और माता लक्ष्मी बहुत ही प्रसन्न होती है अगर इन चीज़ों को खा लेते हैं। तो मैं आपसे बताना चाहता हूँ, कोई दूसरा फल नहीं, बहुत ही सिंपल सा आम फल है जिसका नाम है सीताफल। यदि आप सीताफल खा लेते हैं धनतेरस के दिन, दिवाली के दिन या बीच में धनतेरस से लेकर के दिवाली के दिन, तो बहुत ही शुभ होता है। इसके साथ साथ में यदि आप सूरन भी खाते हैं तो अत्यंत शुभ माना जाता है। यदि आप इस धनतेरस के दिन जब भी आप पूजा करते हैं तो पूजा में आपको हमेशा भगवान को जब भोग लगाते हैं तो पांच प्रकार के फलों का भोग लगा सकते हैं। एक सीताफल तो जरूर ही लगा दीजिए। सीताफल भोग लगा करके यदि आप सेवन करते हैं तो बहुत ही अच्छा है। सेव लगा सकते हैं, सिंघाड़ा रख सकते हैं, अमरूद रख सकते हैं, अनार रख सकते हैं। पांच फलों का आप क्या करना चाहिए, भोग लगाना चाहिए। लेकिन जब आप भोग लगाते हैं तो आपको नाशपाती का भोग कभी नहीं लगाना, क्योंकि नाशपाती नाम से यह नाशपाती मतलब नाश करने वाला, तो भूल करके भी आपको नाशपाती का भोग नहीं लगाना है। धनतेरस और दिवाली के दिन खास करके से आपको सीताफल अवश्य ही खाना चाहिए। सीताफल खा लेने से माता लक्ष्मी अति प्रसन्न होती है तथा धन की बरसात आपके जीवन में होना शुरू हो जाता है, क्योंकि जब लक्ष्मी की कृपा आपके जीवन पर पड़ेगी तो आपके घर में से तथा आपके साथ में जो होने वाले अपघटित घटनाएं होती है वह सारे के सारे चीज़ों का नाश हो जाता है और जीवन में धन वर्षा की शुरुआत होती है। ठीक है, आप चाहें तो धनतेरस के दिन जो गन्ना भी अर्पित कर सकते हैं माता लक्ष्मी को।
आप जो माता लक्ष्मी को, भगवान श्री गणेश को, क्योंकि भगवान श्री गणेश को लड्डू अत्यंत प्रिय होता था, आप जो मोदक लड्डू जो अर्पित कर सकते हैं, ठीक है। लड्डू दो से दोनों लोगों का अति प्रिय होता है, तो आप लड्डू जो है अवश्य ही अर्पित करें, ठीक है। भगवान श्री गणेश को दुर्वा घास तो मैंने बताया, दुर्वा घास आप अर्पित कर सकते हैं। दीपावली के दिन जो है जब आप पूजा करते हैं तो माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आप जो दूध का खीर बना करके आप अर्पित कर सकते हैं। यदि आप इन चीज़ों को, यदि आप कोई भी, मैं नहीं कहता हूँ कि मैंने जितने सारे चीज़ें खरीदा बोला है खरीदने के लिए, जो उपाय बोला करने के लिए, उन सारे के सारे उपाय को करिए, ऐसा बिल्कुल ही नहीं। लेकिन यदि आप जो इन उपायों में कोई भी आप चीज़ें खरीद करके माता लक्ष्मी भगवान श्री गणेश को विशेष तरीके से प्रसन्न करना चाहे तो सबसे ज़रूरी है आपके मन में उनके प्रति कितना अधिक श्रद्धा भाव है। यदि आप श्रद्धा भाव विश्वास रहेगा तो बस आप मात्र ये 2 रुपये वाला कमलगट्टा खरीद ले, कुछ धनिया ही खरीद ले, सस्ती से सस्ती चीज़ें खरीद ले, 2 रुपये का अगरबत्ती खरीद ले, पूजा की कोई सामग्री खरीद ले, दीपक की मिट्टी खरीद ले, बस इन चीज़ों को खरीदने के साथ साथ यदि आपके अंदर माता लक्ष्मी की विशेष कृपा है तो आपका गरीब और धनी से कोई मतलब नहीं है। माता लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके जीवन में पड़ेगी ही पड़ेगी। ये लक्ष्मी है, ये पैसे आज हमारे पास है, कल तुम्हारे पास चले जाएंगे, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन सबसे जरूरी है माता लक्ष्मी को आप कितना सच्चे दिल से, श्रद्धा विश्वास से आप उनको मानते हैं, कितना पूजा करते हैं। यदि आप जितना ही अच्छा श्रद्धा भाव रहेगा उतना ही अच्छे से माता लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके जीवन पर बरसेगी और किसी भी प्रकार के दुख दरिद्रता आपके जीवन में नहीं सता सकती। और बस आपका पूरा का पूरा जो साल है, जीवन भर भी माता लक्ष्मी की कभी कमी नहीं होगी।